नमस्कार मंड़ी कैसे हो कसका है मैं आशा करता हूँ आप सब लोग बढ़िया ही होंगे जैसे कि मैंने मेरे लास्ट टू लास्ट दो तीन वीडियो लास्ट पहले मैंने बोला था कि मैं मेरे फोर्ड फीगो का लॉंग टर्म ओनर्शिप रिव्यूग बना हूँ कि नहीं बन है और कितनी अच्छी है तो चलिए यह वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम जो कुछ आज मैं ओनर्शिप रिवू बताने वाला हूँ सारा लेमेन लागवज में होने वाला है जो कुछ मैंने एक्स्पिरियंस किया है 62,000 किलोमेटर चलाने के बाद सो मैं आपको आज वह बताने वाला हूँ तो स्टार्ट करते इसके फ्रेंट प्रोफाइल से फ्रेंट प्रोफाइल देखने के बद आपको एक मिलेगा यहाँ पर एक छोटा सा क्रोम फिनिश ग्रिल वहाँ पर फोर्ड फियो का यह लोगो लगा है तो यहाँ पर आपको डबल फॉग लाम्स मिल जाते है जो एलेडी नहीं है यह पूराने 2011 मॉडल तो यहाँ पर ज्यादा एलेडी यूज की है नहीं गया है बट आपको यहाँ पर देख सकती है बहुत ही खूबसूरत सा यह हेड्लाम दिया गया है जो काफी ज़्यादा अच्छा है और काफी ज़्यादा हाइवे पर काम आता है तो उसके बाद आपन देखेंगे कि बोनेट पर यहाँ पर बोनेट काफी अच्छा है ज़्यादा इसका अग्रेसिव लुक नहीं दिया है बट यह लुक काफी ज़्यादा उब तो कुछ इस तरह से इसका side profile दिखता है जिसमें आपको अच्छे खासे windows बड़ी मिल जाती है जिससे आपका air ventilation काफी अच्छा रहेगा और यहाँ पर आपको side indicators की LED मिल जाते है प्लस यह जो mirror से यह adjustable है प्लस यहाँ पर अगर tire की बात करेंगे तो इसमें लगे है continental के 185 by 65 section के tires जहाँ पर मैंने सारे मैकविल्स यूज के यह है जहाँ पर मैंने यह थोड़ा customization किया है तो यहाँ पर आपको यह एक हलका सा chrome finish वाला side इसको क्या बोलते है I don't know यह finish काफी अच्छा लुक देता है यह गाड़ी को तो अभी देखते है इसके back profile में सो यहाँ पर मैंने petrol लि निकल गया है यहाँ पर few लिखा है और काफी ज़्यादा premium finish देता है जहाँ पर आपको यह रियर साइड में wipers मिल जाते है प्लस यहाँ पर आपको LED मिल जाता है on your roof यहाँ पर जो टेल लाम से यह बार टेल लाम से जहाँ पर आपको reverse indicators देन आपको सारी यह चीज़े यहाँ पर मिल जाती एक standard variant में जो आती है प्लस यहाँ पर आपको रियर में towing hook मिल जाता है देन अगर boot space की बात करेंगे 284 लीटर का अच्छा का सा boot space आपको मिल जाता है अभी जो है इसका थोड़ा सा problem हुआ है जिसकी यह boot space open नहीं होता है अभी देखते यह गाड़ी के बारे मे जो गाड़ी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है और एक premium hatchback का look देती है गाड़ी के जी height हो थोड़ी सी कम है बट 511 to 512 के लोगों के लिए easily यहाँ पर आपको comfort मिल जाएगा और अगर इसके ground clearance के अगर बात करेंगे जो इसका ground clearance hatchback की तरह थोड़ा सा कम दिया गया है जि जाड़ी का interior दिखाने से पहले में आपको इसका engine दिखाना चाहूंगा तो इसका engine खोलने के लिए थोड़ा सा यहाँ पर आपको opposite side जाना पड़ता है यहाँ पर इसका switch दिया गया है आप देख सकते हो यहाँ पर यह switch है तो इसमें लगा हुआ है Duratec का Ford engine यह है petrol variant तो इसम engine with 1196 CC जो maximum power generate करता है 71 BHP at 6250 RPM with the maximum torque of 102 Nm at 4000 RPM और यह गाड़ी आती है 5-speed manual transmission के साथ जिसमें आपको mileage काफी अच्छा मिल जाता है तो mileage के बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे बट कुछ इस तरह से इसका engine दिख क्या आता है आप देख सकते हो इसमें यह 4-cylinder engine लगे कुछ इस तरह की इसकी किया आती है जिसमें unlock, lock और यह डिक की open होने का switch दिया है तो अभी करते है unlock यह unlock हो गई है तो अभी देखते हैं इसके interior कैसे है तो सबसे पहले बात करेंगे इसके doors के बारे में तो doors का जो आवाज हो काफी जादा premium है और इसमें समझ में आता है कि कि इसना अच्छा steel Ford ने use किया है तो सबसे पहले यहाँ पर आपको देख सकते है यह bottle रखने के लिए space दिया गया है जो आप horizontally यहाँ पर रख सकते हो अगर इसके instrument cluster के बारे में बात करेंगे तो left side में आपको tachometer मिल जाता है यहाँ पर आपको speedometer मिल जाता है और यहाँ पर आ आपको boot space यानि की dicky open करने का यहाँ पर switch दिया गया है प्लस आपको यहाँ पर knob दिया गया है आपका headlight adjust करने के लिए और इसका जो थोड़ा unique मुझे यह लगा है कि इसका जो side indicators है वो left side में दिये गया है normally यह right side में आते है Indian cars में इसमें जो right side में है wiper adjustment मिल जाती है अगर इसके steering की बात करेंगे so steering में काफी ज्यादा अच्छा look दिया है मुझे लगता है कि थोड़ा सा इसमें यह steering थोड़ा बड़ा है as compared to other cars but यह काफी ज्यादा reliable है और handling की लिए काफी ज्यादा helpful होता है so इसमें यहाँ पर हॉन दिया गया है हॉन कुछ इस तरह से है यहाँ प यह काफी ज्यादा chilling effect देते है अगर आप कोई भी Summers में गाड़ी चलाते हो तो यहाँ पर एक hazard light indicator मिल जाता है यहाँ पर यह defogger मिल जाता है then यह music system आता है जो already inbuilt है ford की तरफ से so यहाँ पर यह fan switches आते है then इसमें आपको air intake रखना है वह adjustment आती है then यहाँ पर AC है AC on off यहाँ पर AC hot cold variant then यहाँ पर AC के ही controls है और यह रखा है मैंने mask जो बहुत ही ज़ादा जरूरी है आपको covid से बचाने के लिए और यहाँ पर एक चोटा सा gear shifter दिया है जो दिखाता है 5 gear system और यहाँ पर आपको 12 volt का charging port मिल जाता है then यहाँ पर आपको एक cup holder मिल जाता है then च तोटा सा space यहाँ पर दिया गया है आपके चिल्लर वगएरा रखने के लिए इसमें glove box काफी जादा अच्छा दिया गया है space आप easily अच्छे से use कर सकते हो और इसकी जो एक बात मुझे बहुत ही जादा अच्छी लगी है वह है इसके speakers इसके speakers काफी जादा बेसी है और और windows मिलती है आपके top of the line version में भी तो यह थोड़ा सा मुझे कही ना कही positive भी लगता है और negative भी हो सकता है as a safety feature तो यहाँ पर अगर देख सकते हो यहाँ पर भी आप कुछ phone वगरा रख सकते हो आपका यहाँ पर आपको rear view यह mirror दिया गया है यहाँ पर यह यहाँ पर यह light setting ह यहाँ पर यह sun shades है जो अभी भी अच्छे तरह से काम कर रहे है यहाँ पर आपको vanity mirror मिल जाता है इसका interior है वो काफी decent है मैं नहीं वो लूंगा कि एकदम premium feel देता है बट मुझे लगता है कि 2011 compared models में यह काफी ज़्यादा अच्छा था अगर इसके seating comfort के अगर बात करेंगे इ जिसमें आपको fully black color के interior मिल जाते है बट sitting comfort काफी अच्छा है जिसमें आप seat height भी adjust कर सकते हो उपर नीचे आपके height के हिसाब से बट मैं मानता हूँ कि आपका अगर height 512 या 511 भी होगा तो भी आपको easily यह drive करने के लिए easy रहेगी तो मेरी height है 57 तो मैं easily इसको drive कर पाता हूँ अगर back seat पर मैं पूरा बैठा हूँ आगी की seat पूरी पीछे है फिर भी मैं comfortable यहाँ पर बैट पा रहा हूँ और इसकी जो roof height काफी decent है मतलब easily मैं यहाँ पर fit हो सकता हूँ और तीन लोग यहाँ पर easily adjust हो सकते है फ्लस इसमें जो आपको back rest और neck rest मिल जाता है तो यहाँ पर म में पहले बात कर रहा था कि इसके top of the line version में भी सिर्फ आगे की तरफ power windows मिलती है पीछे की तरफ आपको manually adjust करना पड़ता है यह कहीं निगेटिव भी हो सकता है और positive भी है यहाँ पर decent आप एक देख सकते हो interior दिया गया है जिसमें आपको सिर्फ यह handle handle पकड़ने की लिए इ कीता है तो अभी सुनते इसका exhaust note कितना सही है तो अभी का यह गाड़ी को हम लोग चला के देखते है और देखते है इसका performance कैसा है तो यह गाड़ी को almost 62,000 km हो चुके है तो यह गाड़ी मेरे साथ है 2011 से तो अभी इसको चला के देखते है तो basically इसका जो handling है वो काफी है यह segments के गाड़ी के compare में है हलाकि इसमें जो power है वो थोड़ा सा कम दिया है बट मुझे नहीं फ्रील होता है कि इसमें power की कुछ कमी है अगर हम लोग बात करेंगे initial torque की और power की सो आपको अच्छा कासा smooth power delivery मिल जाता इसमें और मैं अभी इसको चला रहा हूँ second gear पर अभी म में इसको रेव करने जा रहा हूँ तो इसका handling काफी ज़दा perfect है अगर आप highway पे drive कर रहे हैं तो इसमें आपको बिल्कुर भी feel नहीं होने वाला है प्लस इसकी जो अभी हम लोग चला रहे है फोड़े से off-roading type road पर तो इसका suspension वो steep दिया गया है as compared to अगर हम लोग बात करें मारुदुसर की switch की तो उसमें जो है उसका body weight थोड़ा कम दिया गया है तो उसमें आपको suspension थोड़े जादा extra steep दिये गया है but मैं मैं मानता हूँ कि इसके जो suspension है वो balanced steep दिये गया है अगर आप long drive पर जाना जादा पसंद करते हो तो ये कार आपको बिल्कुर भी fatigue मैसूस नह comfort feel होगा आपके long drive में भी और एक इसकी जो मुझे खास बात ये लगी है कि petrol variant में आपको बिल्कुल भी engine का आवाज feel नहीं होने वाला है as compared to diesel cars में जादा engine का आवाज आता है अगर आप ये गाड़ी चलाते हो जैसे कि मैंने बोला कि 62,000 km सी ये गाड़ी को हो गया है फिर भ गाड़ी वो टाइम पर engine के लिए ही थोड़ी सी मार्क आ गई थी बट मुझे लगता है कि ये balanced car है जिसमें आपको safety काफी अच्छी मिल जाती है प्लस आपको comfort, ride comfort और handling सबसे जादा बहतर है ये segment की cars में अगर ये गाड़ी की अगर बात करो तो वो टाइम पर मैंने ये गा चलाते है, 2 प्लस 3 सीटर अगर चलाते है, with boot space, complete full boot space, तो ये गाड़ी speed breakers पर कहीना कहीं थोड़ी सी घिसती है और हमें carefully चलाना पड़ता है, और इसकी एक छोटी सी बात रहे गए कि इसका mileage कितना है, भाई सबसे ज़्यादा important चीज होती है कोई भी Indian consumer के लिए, तो मैं आप भी लेना चाहते हो एक second hand car और आप confused हो between Hyundai and Ford Figo car, तो मैं आपको recommend करूँगा कि Ford Figo लीजिए आपके अच्छे good handling और एक अच्छे performance के लिए, although मैं कहूंगा कि इसका engine इतना ज्यादा अच्छा नहीं है, बट आपको ये ज्यादा reliable होने वाली है गाड़ी, तो मैं आशा क के बारे मैं review करने की जरूर कोशिश करूँगा, ये वीडियो अगर आपको पसंद आया होगा, इसे like करना भूलिए, अपने दोस्तों के साथ share कीजिए, जिनको ये second hand car लीनी है तो, ये चैनल को subscribe करना भूलिए, ऐसा ही कुछ अच्छ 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 वीडियो हम लोग य ये वाज़ ये वाच्छ इस वीडियो, तिल दे इन वाफ, रिडिग वेज़!